Hello everyone, this is Tushar Ranjan और हम आज बात करने वाले हैं Electromagnetic Induction के न्यूमेरिकल्स के ऊपर। बेसिकली जो फैराडेज लॉ है ना, क्या होता है सर ये फैराडेज लॉ? फैराडेज लॉ का मतलब है EMF is equal to minus d phi by d t, मतलब rate of change of magnetic flux ही तो ईएमएफ होता है। जितना जल्दी जल्दी फ्लक्स चेंज होगा, जितना जल्दी जल्दी किसी कॉइल के across magnetic field lines change होगी, जितना जल्दी से चेंज होंगी उतना ज़्यादा ईएमएफ आ जाएगा, उतना ज़्यादा वोल्टेज आ जाएगा, कह सकते हैं उतना ज़्यादा करंट आ जाएगा। जितनी जल्दी जल्दी तुम मैग्नेटिक फील्ड लाइंस किसी भी कॉइल के अक्रॉस चेंज करोगे, तो यही होता है फैराडेज लॉ। इसके ऊपर बहुत सारे न्यूमेरिकल्स हमने सेलेक्ट किए हैं, बेसिकली टेन न्यूमेरिकल्स हैं। HcVerma बुक जो सबसे बढ़िया कंसेप्ट बिल्डिंग के लिए बुक मानी जाती है, बच्चों की चॉइस रहती है HcVerma बुक, तो उससे हम लोगों ने मिलकर के कुछ क्वेश्चन सेलेक्ट किए हैं। दस क्वेश्चन हैं हमारे पास, तो let us सी वो दस क्वेश्चन हम सॉल्व करते हैं। और इसमें तुमको काफ़ी वेराइटीज सीखने को मिलती हैं और कंसेप्ट ऐसा लगता है कि पूरा सेटिस्फैक्शन आ जाता है कि हाँ भाई HcVerma बुक लगा लिया और सारी वेराइटीज़ देख ली, तो अच्छा लगता है अंदर से कि हमारे सारे कंसेप्ट अंदर से क्लियर हो गए। तो देखते हैं भाई, पहला ये जो क्वेश्चन हमारा है जो नंबर फाइव हमने सेलेक्ट किया है, let us discuss बच्चों, देखते हैं। <clears throat> A conducting circular loop of area one millimetre square, एक सर्कुलर लूप है of area one millimetre square. Sir इसको ना मीटर स्क्वायर में चेंज कर सकते हो, माइनस सिक्स से मल्टीप्लाई कर दोगे मीटर स्क्वायर, क्योंकि एक मिलीमीटर में ten to the power minus three metre होता है। ठीक है, तो एरिया है और एक कंडक्टिंग है, मतलब इसमें करंट फ्लो कर सकता है। अभी कर रहा है कि नहीं कर रहा है ये नहीं पता, बट ये कंडक्टिंग तो है। ठीक है, is placed co coplanarly with a long straight wire, ये लॉन्ग स्ट्रेट वायर है, ठीक है, कोप्लेनरली रखा है। तो लो भाई ऐसे थोड़ा रख दे यहाँ पर। कोप्लेनरली का मतलब है कि अगर इस वायर पे इस व्हील को रख दो तो रोटेट कर जाएगा, समझ रहे हो ना। इस सर्कुलर को अगर व्हील मान लो, इसको रख दो तो रोटेट कर जाएगा, मतलब ये कोप्लेनरली है। हम लोग ऐसा नहीं बोल रहे हैं कि वायर इस मोबाइल को आस आर पार क्रॉस कर रहा है, ठीक है, वो परपेंडिकुलर हो जाता, ठीक है, परपेंडिकुलर प्लेन में हो जाता, ये सेमी प्लेन में है। चलो भाई ठीक है, तो एट अ डिस्टेंस ये लॉन्ग वायर है, इनफाइनाइट वायर है। पहली बात है ना, स्ट्रेट है और इनफाइनाइट है। इनफाइनाइट वायर का मैग्नेटिक फील्ड का जरूरत पड़ने वाला है, ठीक है। Straight wire carries at a distance of twenty centimetre from it. ये देखो, पहले तो दे रखा है कि सर ये ट्वेंटी सेंटीमीटर है, ट्वेंटी सेंटीमीटर। देखो बच्चे, कहीं ये नहीं बोल रखा है कि twenty centimetre from the centre है, बोला है कि भाई जो वायर है ना वो ट्वेंटी सेंटीमीटर है लूप से। हम सेंटर से कैसे मान ले रहे हैं सर, सरकमफ्रेंस से क्यों नहीं मान रहे हैं? देखो एक्चुअली तुम नोटिस करो ना तो एरिया बहुत ही छोटा है इस वायर का, केवल देखो देखो वन मिलीमीटर स्क्वायर का एरिया है। तो भाई लगभग सेंटर ही हो गया ना, ये इतना छोट, एक्चुअली रियल में डायग्राम में बनाऊँ ना तो ये बनेगा, इतना छोटकू सा डायग्राम बनेगा। तो सेंटर का मतलब सरकमफ्रेंस का मतलब सब बात बराबर ही है, क्योंकि बहुत छोटा है, बस वो समझाने के लिए तुम्हें वो बड़ा बना दिया है हमने, या फिर हम लोगों को नोटिस हो गया कि भाई सेंटीमीटर और मिलीमीटर है, तो मैंने इसे तुमको बता दिया कि हाँ भाई सेंटर से लेना है। चलो आगे बढ़ते हैं कि the straight wire carries an electric. देखो भाई एक गलती हो जाती है कि कभी-कभी इंसान इस क्वेश्चन को पढ़ के इसमें करंट मान लेता है। अरे नहीं नहीं, स्ट्रेट वायर क्वेश्चन पढ़ना बहुत जरूरी है, साफ साफ। Straight wire carries electric current which changes from 10 ampere to 0 in 0.1 second. तो ये जो करंट है ना, ये करंट चेंज हो रहा है यार, है ना, कि कहाँ से कहाँ तक चेंज हो रहा है, 10 से 0, 10 से 0 मतलब फाइनल माइनस इनिशियल करोगे तो फाइनल तो 0 हो गया और इनिशियल कितना था, 10 था, मतलब माइनस टेन एम्पियर करंट में चेंज है, ठीक है। चेंज मतलब फाइनल माइनस इनिशियल, और फाइनल देखो तुम लिखा हुआ है 0। और कितने देर में भाई, डेल्टा टी कितना है, डेल्टा टी भी दे रखा है सर, डेल्टा टी जो है वो, ये तो डेल्टा आई था, डेल्टा टी कितना हो जाएगा 0.1 सेकेंड, सर दे ही रखा है, ठीक है ना। Find the average EMF induced in the loop in 0.1 second. तो इतने ही देर में, जितने देर में जो वायर में जो infinite straight current carrying wire है, जिसमें पहले करंट 10 था बाद में करंट 0 हो गया, उसमें 0.1 सेकेंड में ऐसा हुआ है ये करंट का चेंज, उतने ही देर में इस लूप में जो ऊपर तुमको लूप दिख रहा है उस लूप में कितना ईएमएफ आ जाएगा, कितना वोल्टेज आ जाएगा। और वो तो हमको पता है कि हाँ ईएमएफ आ जाएगा तो करंट आ जाएगा, ठीक है, ओम्स लॉ लगा सकते हैं। लेकिन हमसे अभी पूछा क्या गया है कि एवरेज, इंस्टेंटेनियस भी नहीं पूछा गया है, ठीक है। ईएमएफ का जो फॉर्मूला तुम जनरली पढ़ते हो ईएमएफ, वो क्या पढ़ते हो, minus d phi by d t. तो एक इंस्टेंट पे काम करता है ये कि भाई एक इंस्टेंट पे d phi by d t, ये इंस्टेंटेनियस ईएमएफ, जैसे कि इंस्टेंटेनियस वेलोसिटी होता है D S by D T. अब देखो एवरेज वेलोसिटी क्या होता है, total change in position by total time या total displacement by total time. तो यहाँ पर वही बात तो ध्यान रखना है कि हमसे एवरेज पूछा है, डेल्टा फाई, फाई मतलब मैग्नेटिक फ्लक्स, मैग्नेटिक फ्लक्स का सर यूनिट तो बता दीजिए, वेबर होता है भैया, वेबर, ठीक है। ये हो गया, ये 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 माइनस लिखा और ये ईएमएफ, ठीक है, ईएमएफ लिख लेते हैं यार, ठीक है। हमको ये ईएमएफ को स्मॉल ई भी लिख सकते हैं, तो हमको यही वाला फार्मूला काम आएगा क्योंकि हमसे एवरेज पूछा गया है। एवरेज मतलब बिग चेंज होता है, समझना, ध्यान रखना, एवरेज मतलब बिग चेंज होता है भाई। चलो तो सर ये क्वेश्चन कैसे बनेगा, क्वेश्चन बनाने के लिए हमको तो सारा कुछ पता लग गया है अब, और एवरेज में फोकस पूरा कर लेते हैं। चलो देखते हैं, मैग्नेटिक फील्ड का कोई अता पता नहीं है, देखते हैं भाई, थोड़ा सा स्लाइड ऊपर हो जाएगा अभी।
अब ये देखें क्वेश्चन से छुटकारा मिल चुका है, अब हम करेंगे सॉल्यूशन केवल। तो हमसे पता लग गया भैया कि E M F is equal to minus del phi by del T होता है, और सर माइनस फाई का तो मतलब सर ये होता है ना कि बी ए, तो एरिया तो हमको दे रखा था, ठीक है ना, तो बी ए तो चेंज इन मैग्नेटिक फील्ड लिख सकते हैं क्या, क्योंकि एरिया कांस्टेंट है तो मैग्नेटिक फील्ड में ही कुछ ना कुछ चेंज आ रहा होगा, ठीक है, हम बोल सकते हैं ऐसा। बाई यहाँ पे कितने टाइम में ये, सर यहाँ पे डेल्टा बी क्यों लिखा, तुम एक बात सोचो कि यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड तो दिया नहीं है क्वेश्चन में, अब मैग्नेटिक फील्ड लेकिन करंट के थ्रू, जो करंट कैरिंग वायर है ना नीचे में, उसके थ्रू सेंटर पे आएगा। यहाँ पे इसको आर मान लो, आर डिस्टेंस पढ़े हो, infinite current carrying wire, straight current carrying wire जो इनफाइनाइट होता है उसके सेंटर पे मान लो कुछ डिस्टेंस पे, कुछ डिस्टेंस पे, डी डिस्टेंस पे, आर डिस्टेंस पे कितना आता है मैग्नेटिक फील्ड, सर याद आ गया, वो होता है म्यू नॉट, एम्पियर लॉ से भी निकालते हैं, बायोट सावर्ट से भी, mu naught I by two pi R होता है, ठीक है। ऐसा देखो याद दिला देता हूँ, ऐसा वाला नहीं पढ़े थे, यहाँ पर ऐसे थीटा वन होता है, सॉरी यहाँ पर ऐसे ये थीटा वन होता है, ये थीटा तुम ऐसा सीधा पढ़े होगे मे बी, थीटा वन होता है, थीटा टू होता है, है ना, थीटा वन थीटा, अरे सर ये वाला, अच्छा अच्छा अच्छा, तो mu naught I divided by four pi D अगर बोलते तो डी हो जाएगा, या आर बोलते तो आर हो जाएगा, साइन, अच्छा जी, मतलब यहाँ पर ये भी दे सकता था, इनफाइनाइट नहीं देता तो सेमी इनफाइनाइट दे देता, सेमी इनफाइनाइट दे नहीं देता तो एंगल दे देता, लेकिन हाँ मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला तो हमने ये पढ़ रखा है, तो फिलहाल इसका तो काम नहीं है, लेकिन हमको तैयार रहना है और रिवाइज करते रहना, ये मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला होता है। चलो आगे बढ़ा जाए, देखते हैं ना। तो चेंज इन करंट, अब मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला हमको ये पता है ना। अब इसमें देखो मैंने इसलिए डेल्टा बी लिखा क्योंकि तुम सोचो ना कि यहाँ पर चेंज क्या हो रहा है, करंट चेंज हो रहा है ना, क्योंकि करंट देखो कितना चेंज हो रहा है, माइनस टेन एम्पियर, तो करंट जब चेंज होगा तो मैग्नेटिक फील्ड भी चेंज हो जाएगा। और यही तो चाहिए, या तो मैग्नेटिक फील्ड इस कॉयल के अक्रॉस, तुम अगर देखो ना ये राइट हैंड रूल लगाओगे ना तो इन साइड यहाँ पर इस वायर के कारण यहाँ पर ऐसे गोल गोल करके मैग्नेटिक फील्ड आएगा जो अंदर की तरफ यहाँ जा रहा होगा। तो यहाँ पर पहले, पहले देखो मान लो दस, दस टेस्ला मैग्नेटिक फील्ड था, तो अब घट गया होगा ना, क्योंकि करंट घटता है ना तो मैग्नेटिक फील्ड भी घट जाता है। तो यहाँ पर धीरे धीरे देखो घट रहा है, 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 जीरो पॉइंट वन सेकंड में जीरो हो गया। लेकिन सर जब चेंज होता है ना मैग्नेटिक फील्ड तो फ्लक्स चेंज होता है, basically number of magnetic field lines change होता है, और फ्लक्स चेंज होगा तो ईएमएफ इंड्यूस हो जाएगा। फ्लक्स चेंज होना चाहिए, तो फ्लक्स चेंज कर दिया, कैसे कर दिया सर, क्योंकि मैग्नेटिक फील्ड चेंज कर दिया। तो सर मैग्नेटिक फील्ड का फॉर्मूला लिखो ना, mu naught delta I, mu naught I divided by two pi R, two pi R, बहुत बढ़िया। और एरिया से मल्टीप्लाई कर देंगे और यहाँ पे नीचे में टाइम से ऐसा डिवाइड। चलो बढ़िया यार, क्या दिक्कत है, हैं। फोर पाई लिख लें, फोर पाई भूल गए क्या, ten to the power minus seven, ये हुआ ना। हाँ जी, आई कितना है, change in I minus ten लिख लो, माइनस टेन। और एरिया कितना है, एरिया है सर दिया हुआ था, आपने अच्छा ही किया था, यूनिट चेंज कर लिया था, क्योंकि ऐसा यूनिट में हम लोग खेलते हैं ज़्यादातर। तो देखो भाई ये हमारा हो गया, और two pi R, two pi R, R मतलब रेडियस नहीं है इसका, आर मतलब ये डिस्टेंस होता है। तो लिख दो ना, डिस्टेंस कितना आया है, ट्वेंटी सेंटीमीटर। अगर ट्वेंटी सेंटीमीटर लिख दें तो पाप हो जाएगा, इसको मीटर में कन्वर्ट किए बिना हम कैसे रह सकते हैं। टाइम डेल्टा टी कितना है भाई, जीरो पॉइंट वन सेकेंड है, ठीक है। जीरो पॉइंट वन सेकेंड का मतलब क्या होता है, माइनस वन होता है, ठीक है। अब उड़ाने में काम आएगा, मजा आएगा, कैलकुलेशन किया जाए। ये देखो थोड़ा सा मार्कर का कलर चेंज करते हैं ना, कुछ गलत वलत होगा पता लग जाएगा। आ जा भाई, आ जा भैया, आ जा, घमासान करने। माइनस माइनस का खेल खत्म हो गया सर, पाई पाई का खेल खत्म हो गया सर। और इधर क्या बच गया, खोज खोज के चुन चुन के मारेंगे, ये टू बच गया। आहा हा हा, क्या बात है, टू से ये टेन कट गया। चलो भैया, अरे ऐसा भी होता है क्या? हाँ जी, माइनस वन प्लस वन खेल खत्म, ये पूरा उड़ा देंगे, माइनस फोर ले आएंगे। वाह, नीचे का पूरा का पूरा सफाया कर दिया, और ऊपर, ऊपर भी सफाया तो हम नहीं कह सकते हैं, लेकिन हाँ ये सेवन और फोर मिल करके माइनस इलेवन तो ज़रूर बना लेंगे। और इसके साथ ही हम लोग यहाँ पर देखेंगे कि भैया और तो कुछ बचा ही नहीं, तो इतना तो हमारा ईएमएफ तो वोल्ट में आता है, नंबर ऑफ टर्न्स वगैरह कुछ था नहीं, तो आंसर मैच करने का समय आ रहा है। आंसर मैच कर रहे हैं ना, तो यहाँ पे माइनस टेन दिख रहा है। माइनस टेन क्यों दिख रहा है, मतलब एक आध कहीं पे जीरो का है। आ हा हा, देखो देखो देखो, ये देखो, ये छूट रहा था बच्चा बीच में, इस बच्चे को ये मेला में भुला गया था, इस बच्चे को वापस बुला लो, तो यहाँ पे प्लस वन कर लो, ये बच्चा जो छूट गया था, अब आ जाएगा minus ten, ten to the power minus ten volts. अब आंसर हमारा मैच कर गया, ठीक है। तो कंसेप्ट करो क्लियर। अब आगे बढ़ें क्या बच्चों, ठीक है। तो ये काम हो गया ना। अब आगे बढ़ते हैं, इसको हटाते हैं, इस सॉल्यूशन को हटाते हैं, क्योंकि बाकी सब क्वेश्चन बिना यहीं पर लिखा हुआ है, ठीक है। तो इसका तो दो मिनट का काम है, एनालाइज कर लो तुम सब कुछ। आ जाओ भैया, हट जाना प्लीज, इतना समय भी मत लगाओ, परेशान होंगे हमारे बच्चे। ये हो गया, ये हो गया, ये हो गया, चलो हो गया, काफ़ी है। अरे ऐसा धोखा, हाँ चलो आगे बढ़ते हैं। तो बच्चे देखते हैं अब आगे, नेक्स्ट आ जाओ, आ जाओ भाई, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। हाँ तो ये हम क्वेश्चन नंबर सिक्स देखें, तो तैयार हो जाओ, अपनी कुर्सी की पेटी बांध लो। क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ हम रवाना होने वाले हैं। A square shaped copper coil has edge of length 50 centimetre. एक स्क्वायर शेप्ड का कॉइल है और कॉपर कॉइल है, मतलब वही करंट कैरिंग कंडक्टर है, करंट कैरी हो या ना हो ये तो करंट कैरिंग कंडक्टर है, ठीक है ना। अब इसमें बोल रहा है कि 50 सेंटीमीटर एंड कंटेन्स 50 टर्न्स, 50 सेंटीमीटर साइड है लो ना, और टर्न्स, नंबर ऑफ टर्न्स भाई साहब 50 टर्न्स हैं, ठीक है भैया, क्या कहना चाहते हो आखिर। It is placed perpendicular to a one tesla magnetic field. चलो तुम्हें मौका दिया, ये तुम्हारी तरफ परपेंडिकुलर, देखो है ना, क्रॉस या डॉट दिखा देते हैं, मान लो क्रॉस दिखा दिए तो ये मेरी तरफ आ गया, अगर डॉट दिखाता तो तुम्हारी तरफ आता। बहुत इंपॉर्टेंट बात बोल रहा हूँ, डॉट मतलब बाहर होता है, क्रॉस मतलब अंदर होता है। इस बार मैंने क्रॉस दिखाया है, मतलब तुम स्क्रीन पे देख रहे हो और मेरी तरफ वो मैग्नेटिक फील्ड आ रहा है वन टेस्ला का, वन टेस्ला मैग्नेटिक फील्ड, ठीक है भैया, ये दे दिया है ना, बी दे दिया है। It is moved from the magnetic field in 0.25 second. भैया तुम रखे क्यों थे? बोल रहा है कि मैग्नेटिक फील्ड से मूव कर दिया। अरे ये कैसा मजाक है, ये कॉइल को ना मूव कर दिया मैग्नेटिक फील्ड से, लो यहाँ पर पहुंचा दिया, ये कैसा मजाक है, मतलब ऐसे खिसका दिया मैग्नेटिक फील्ड से बाहर इन 0.25 सेकेंड। टाइम भी लेते हैं ये भैया, कुछ तो टाइम, देखो दुनिया में कोई भी प्रोसेस होगा तो टाइम तो लगेगा ही ना। 0.25 सेकेंड लिया है। हाँ जी आगे बढ़ते हैं। And restored in the original place in the next. कहना क्या चाहते हो, पहले बाहर निकाल दिया इसको, अब फिर से ओरिजिनल प्लेस में रिस्टोर कर दिया। लो भाई, मतलब ये ऐसे और ये ऐसे वापस, जैसे नदी में डुबकी लगाएं और फिर से नदी से बाहर आ गए, ठीक है। चलो ओरिजिनल प्लेस, इतना ही टाइम भी उतना ही लगता है, लो आने का भी टाइम उतना ही और जाने का टाइम भी उतना ही। लो भाई साहब कोई दिक्कत नहीं है। Find the magnitude of average induced, average EMF induced during, during its removal, its restoration and its motion. हमको फिर से वही एवरेज का खेल है, ये फॉर्मूला नहीं मिटाया था, कितना काम आ गया, यही करना है हमको फिर से, ठीक है। फ्लक्स में चेंज कितना हुआ, सबसे बात, सबसे बढ़िया बात है कि यहाँ पर टाइम में चेंज तो दे ही दिया है, एक पहले एक का ले लो ना, पहले रिमूवल का ले लेते हैं। देखो ना तुमको क्वेश्चन में पार्ट्स बता हुआ है, रिमूवल, रिस्टोरेशन, तो रिमूव कर देते हैं पहले, ज़्यादा आगे का नहीं सोचेंगे अभी, रिमूव कर देते हैं। टाइम पता लग गया, चेंज इन फ्लक्स कितना हो जाएगा। अरे भैया तुम यहाँ से उठा के बिल्कुल बाहर ही रख दिए तो फाइनल फ्लक्स तो जीरो हो गया और इनिशियल फ्लक्स पूरा का पूरा था, ठीक है, पूरा का पूरा मतलब बी डॉट ए होता है ना फ्लक्स। तो मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है, एरिया हम निकाल लेंगे fifty into fifty into ten to the power minus four भी करना पड़ेगा, तो करते हैं ना, क्या दिक्कत है, हो जाए बच्चों, मार्कर चेंज कर लें, ठीक है जैसा बोलो तुम। सर हमने तो कुछ बोला ही नहीं, तो मैंने कैसे सुना कुछ। देखो ये हो गया, हम क्या कर सकते हैं इसमें कि आ, यहाँ पर हमको निकालना है ईएमएफ और यही फॉर्मूला लगाना है डी फाई, तो flux final minus flux initial, flux final minus flux initial, flux final तो जीरो है, हम डेल्टा फ्लक्स तभी तो निकालेंगे, तो फ्लक्स फाइनल जीरो है, फ्लक्स फाइनल जीरो है क्योंकि बाहर निकाल दिया है, फ्लक्स इनिशियल पहले था क्योंकि ये अंदर था, initial flux B dot A होगा, बी कितना है वन टेस्ला, एरिया कितना है, क्या वादा किया था कि ten to the power minus four से मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, एरिया निकालना था ना, निकाल लिया एरिया। अच्छा अब क्या करें, बाई टाइम करो ना सर, बाई टाइम नहीं करोगे तो आंसर आ जाएगा क्या, टाइम से डिवाइड करोगे ना, हाँ करेंगे, कर लो ना टाइम से डिवाइड। जीरो पॉइंट, आपने तो बोला था कि जीरो पॉइंट टू फाइव गया आया, अभी भैया जाने का बस पता कर रहे हैं जीरो पॉइंट टू फाइव, ठीक है, और इसमें एक और माइनस साइन भी लगाना चाहो तो लगा सकते हो, है ना, माइनस साइन समझ गए ना, माइनस साइन लगाएंगे क्योंकि ई एम एफ यहाँ देखो माइनस होता है, लेंज ला के थ्रू आता है, ठीक है, तो एक माइनस लगा देंगे तो आगे क्या हो जाएगा, ये ऐसे करके खैर इतना करने की अभी ज़रूरत नहीं है यार, डायरेक्ट हमको पता है प्लस हो जाएगा। फिफ्टी इंटू फिफ्टी कितना हो जाएगा, two five zero zero into ten to the power minus four divided by twenty five, ऊपर में गया ये हंड्रेड, ये हंड्रेड को उड़ाया जाए और बहुत ज़्यादा, इतनी खुशी मुझे कभी नहीं हुई थी, वाह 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 क्या उड़ा है, पूरा छक्के छूट गए इसके। ये देखो ये तो वन आ रहा है जी, लो वन आएगा क्या, आंसर मैच करें क्या? हाँ एक चीज़ छूट गया था, फिफ्टी टर्न्स, तभी तो यहाँ पर फाइव में जो है ना नंबर ऑफ टर्न्स मल्टीप्लाई करोगे ना अगर मैग्नेटिक फील्ड्स, तो नंबर ऑफ टर्न्स मल्टीप्लाई करना पड़ेगा फ्लक्स यहाँ पर, तो one into fifty, fifty volt answer आ जाएगा। चलो ये काम हो गया, तो पहला आपने निपटा लिया सर, अब दूसरा बताइए। देखो कोई कैलकुलेशन नहीं करना पड़ेगा, हंसी मजाक की बात हो रही है। दूसरा में क्या है ना कि भाई तुम फिर से पहुंचा रहे हो वहीं पे, तो फाइनल फ्लक्स हो जाएगा, इनिशियल जीरो रहेगा इस बार, समझे, लेकिन वैल्यू वही रहेगा, बस एक दूसरे का निगेटिव, समझ पा रहे हो ना, निगेटिव हो जाएगा एक दूसरे का। ये यहाँ पहुँचा तो फाइनल जो इनिशियल था वो फाइनल हो गया, जो फाइनल था वो इनिशियल हो गया। हाँ सर ये सही स्टेटमेंट है, इनिशियल फाइनल। तो फिर से आंसर चेक कर लेते हैं, ये 50 वोल्ट हमारे पास आंसर आना चाहिए। चलो भाई सेम है आंसर, लेकिन हम यहाँ जानते हैं ना कि माइनस फिफ्टी आ जाएगा, क्योंकि अगर तुम देखो तो एक बार जब बाहर गए तो माइनस माइनस प्लस हो गया था, इस बार अंदर आए हैं तो वहाँ पर एक माइनस पहले से रहेगा, लेकिन अंदर में कुछ समझ रहे हो प्लस हो जाता है। तो हम कह सकते हैं कि इस बार तो देखो करंट का डायरेक्शन बदल गया होगा, एक बार जा रहा है एक बार आ रहा है, या फिर ईएमएफ का भी जो बैटरी लगा अंदर में उसका डायरेक्शन बदल गया होगा, क्योंकि एक बार फ्लक्स कम हो रहा था तो उसको सपोर्ट किया होगा, एक बार फ्लक्स बढ़ रहा था उसको अपोज किया होगा लेंज लॉ, इसलिए माइनस आने वाला है, ठीक है। तो पहले ये हम समझ सकते हैं, मैग्नीट्यूड वाइज तो 50 है, लेकिन साइन के साथ माइनस प्लस। अब हमसे पूछ रहा है कि टोटल मोशन के दौरान कितना हुआ, मोशन के दौरान कितना होगा यार, जीरो हो जाएगा ना, plus fifty plus minus fifty zero हो जाएगा। जितना बाहर गया तो प्लस फिफ्टी था, अंदर आया तो माइनस फिफ्टी हो गया। टोटल मोशन के दौरान कितना हो गया, जीरो हो गया। जय श्री राम, ये काम हो गया हमारा समाप्त। चलो भाई अब हम बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट टारगेट की ओर, जो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, let us see, let us see, let us see. भाई ये मिटाने में बहुत मज़ा आता है, डिजिटल बोर्ड के जैसा है बिल्कुल। मैं तो यही यूज़ करता हूँ, डिजिटल बोर्ड में ही पढ़ा हूँ तो भी ये मज़ा आता है मिटाने में। ये देखो ये कहाँ है, बहुत ज़िद्दी है यार, इतना ज़िद्दी रहिएगा हमारे सामने ज़िद्दी चलेगा। ये देखो हटा दिया। चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं। हाँ, suppose the resistance of coil in the previous problem is 25। बोल रहा है कि पुराने क्वेश्चन को देखिए और 25 एम्पियर ये प्रीवियस प्रॉब्लम जो था इसमें ऐसे बनाया हुआ था, इसमें रेसिस्टेंस है इस वायर का 25 ओम है, ठीक है sir. Assume that the coil moves with a uniform velocity during its removal and restoration. बोल रहा है कि आराम से रिमूवल हुआ है, आराम से रिस्टोरेशन हुआ है। हाँ जी, फाइंड द थर्मल एनर्जी. अरे बाप रे, थर्मल एनर्जी क्या होता है, कहाँ से आ गया, I square R T, class tenth से आ गया उठ के, V square by R into T. Thermal energy developed in the coil during its removal, restoration and its motion. तो थर्मल एनर्जी क्या हो जाएगा यार, देखो होगा क्या, V square by R into T. तो हीट का फॉर्मूला होता है ना, Joule's law of heating, I square R T, या फिर V square by R into T. V square मतलब ई एम एफ आ गया है अभी अभी, कितना आया था सर, 50 आया था, है ना, वो नंबर मत छोड़ना, number of turns. V square R कितना है, ये तो दे रखा है 25। टाइम कितना लगा था, पहले बोल रहा री रिमूवल, कितना देर में रिमूव कर रहे हैं आप, ऊपर का क्वेश्चन हम भूल चुके हैं भैया, 0.25 सेकेंड, ठीक है, तो 0.25 सेकेंड, ये टी इधर मल्टीप्लाई होगा 0.25 सेकेंड, ठीक है। अब देखते हैं आगे, ये हटाओ, ये क्या आ गया, हाँ जी इसको ऐसे करेंगे ना बच्चा तो यहाँ पे 100 आ जाएगा, ये उड़ जाएगा, और यहाँ पे आ गया 2500 डिवाइडेड बाई, वाह वाह बहुत मज़ा आता है यार काट छाट करने में। 25 हो गया, 25 जूल हमारा आंसर भी मैच करना चाहिए जो कि कर गया है, और इस पे हम अपना सिग्नेचर करेंगे, मेरा सिग्नेचर है आंसर। और उसके बाद 25 का काम तमाम हुआ। उसके बाद देख बच्चा फिर से रिस्टोर कर रहा है। रिस्टोर करने का मतलब हो गया कि सर फिर से ना, जैसे उस पर 50 बाहर गए थे तो माइनस फिफ्टी आएगा था, बाहर गए थे तो प्लस फिफ्टी, अंदर गए थे तो माइनस फिफ्टी, दोनों को जीरो कर दिए थे जोड़ के। इस बार जो है ना हीट जो है, हीट तो स्केलर क्वांटिटी होता है, ठीक है, मतलब इसमें प्लस माइनस हम नहीं कर सकते हैं, कहने का मतलब ये है प्लस माइनस नहीं हो तो लेंज लॉ के कारण वहाँ पे माइनस आ जाता है, लेकिन यहाँ पे प्लस माइनस हम कोई सीन नहीं करने वाले हैं। तो हम क्या करेंगे, जितना तुम बाहर जाने में एनर्जी तो डिसिपेट ही हो रहा है ना, डायरेक्शन थोड़ी बदल रहा है, यहाँ पर सेंस नहीं ना है कोई। करंट जैसे घूमता है ना, भले वेक्टर लॉ फॉलो ना करे, लेकिन वो एक एंटी क्लॉकवाइज क्लॉकवाइज तो होता है, लेकिन हीट तो भैया बाहर जा रहा है हर बार, चाहे कुछ भी कर लो, ठीक है। क्योंकि करंट चाहे ऐसे घूमे चाहे ऐसे घूमे, हीट तो आग तो बाहर निकलेगा। तो 25 और 25 फिर से 25 आ जाएगा। और टोटल मोशन में आप बाहर गए हीट लगा, अंदर गए हीट लगा, जैसे होता नहीं है फ्रिक्शन होता है ना, वैसा ही ये देखो फ्रिक्शन, ऐसे गए फ्रिक्शन हुआ, ऐसे गए फिर से फ्रिक्शन हुआ, दोनों में हीट हवा में उड़ गया। तो टोटल में 25 25 50 हो गया हमारा आंसर। और क्या टेंशन क्या है, 50 जूल। जय भोलेनाथ, हमारा काम हो गया बिल्कुल आपके आशीर्वाद से परफेक्ट। अब हम आगे बढ़ सकते हैं। देखिए बच्चे, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। हम्म, अरे वाह, बड़ा प्यारा सा डायग्राम है, देखते हैं। Shows a conducting square loop placed parallel to pole faces of a ring magnet. ये रिंग मैग्नेट है, ठीक है, इसका पोल फेसेज है, मतलब मान लो नॉर्थ है ये, ये साउथ है, पैरेलल टू पोल फेसेज, मतलब कि ये जो डायग्राम में है ना, ये ऐसा करके आएगा बिल्कुल पैरेलल टू पोल फेसेज। अगर ये ऐसे है, ये ऐसे है, तो ऐसे करके एकदम पैरेलल है, ठीक है ना, ये अंदर की साइड है, ऐसे करके, समझ गए होगे। ऐसे हमारा हाथ हो गया, क्या हो गया हमारा हाथ, वो लूप हो गया, और यहाँ से ऐसे फील्ड्स ऐसे जा रही हैं, फील्ड्स ऐसे जा रही हैं, ये फील्ड्स ऐसे जा रही हैं, तो पैरेलल है ना, सरफेसेज पैरेलल है, तभी तो फील्ड्स ऐसे निकल रही हैं। और एरिया वेक्टर से अगर देखा जाए तो ये एरिया वेक्टर से डायरेक्ट जीरो डिग्री का एंगल बनाएंगी, एरिया वेक्टर से जीरो डिग्री मतलब हमको टेंशन नहीं है, बी ए हमारा फ्लक्स हो जाएगा, ठीक है। अब एरिया कौन सा लेंगे बच्चे, एरिया ये वाला लेंगे छोटा सा। अब तुम सोचो ना कि यहाँ पर हमारे ये हाथ है, जो कि हमारा ये हाथ जो है वो क्या है, मैग्नेट है, ये कॉयल है और ये मैग्नेट है, तो इससे अगर इतना ही, इतना ही अगर ये निकल रहा है तो इतना ही एरिया जाएगा ना जितना ये ब्लू रंग का दिख रहा है तुमको, कि हम पूरे हाथ का एरिया लेंगे कि इसका एरिया लेंगे। सर पूरे हाथ का क्यों लोगे, इतना ही तो फ्लक्स जा रहा है, समझे? यही तो कंसेप्ट है प्यारा सा। hcverma इसी तरह से थोड़ी हमारे लिए सबसे अच्छी बुक मानी जाती है। तो अब ये हो गया बच्चा, हैव एरिया, पोल फेस का एरिया से मतलब है हमको, ठीक है ना, ब्लू रंग के एरिया से। इसका एरिया है वन सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, वन सेंटीमीटर स्क्वायर एरिया है, तुम भी क्वेश्चन पढ़ लो यार एक बार, ठीक है। अब देख तो क्या हो जाएगा, the wires make, the wire making the loop are all outside the magnetic field. तो वायर तो आउटसाइड है ना, जैसे हाथ था वो इससे तो आउटसाइड ही था ना यार, हाथ का सब बाउंड्री था, इससे तो आउटसाइड ही थे ना, साइड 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 साइड, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। If the magnet is removed in one second, एक सेकेंड में मैग्नेट को रिमूव कर दिया गया, एक सेकेंड में रिमूव कर दिया गया, यहाँ तक लिया, मतलब पूरा गायब हो गया वो मैग्नेटिक फील्ड का जो एरिया था। What is the average EMF induced in the loop? हाँ भाई क्या करें, एवरेज ईएमएफ को क्या होता है, del phi by del T होता है, फाइनल फ्लक्स तो जीरो हो गया होगा। जब आप यहाँ पर बाहर आ जाइएगा तो भैया आपसे कोई मैग्नेटिक फील्ड लाइन पास करेंगी नहीं करेंगी, तो आपका मैग्नेटिक फील्ड नहीं हो जाएगा ना, फ्लक्स जीरो हो जाएगा। तो ये फाइनल जो फ्लक्स हो गया वो जीरो हो गया, फाई टू जो हो गया वो जीरो हो गया, फाई वन यहाँ पर पहले था कुछ जो इतना ही एरिया से संपर्क रखता था। बच्चे कॉयल का एरिया नहीं ले रहे हैं, hcverma का एक खासियत तो समझो, कॉयल का एरिया नहीं ले रहे हैं, मैग्नेट का एरिया ले रहे हैं। वाह क्या बात है, मैग्नेट का क्या एरिया है, देखो ना, पोल फेसेज एरिया कितना है, वन सेंटीमीटर स्क्वायर। सर आप ना मीटर में चेंज कर दो, हमको आदत हो चुकी है इस चीज़ की, हमें कोई दिक्कत नहीं लगता, सोचते भी नहीं हम एक बार। हाँ टेस्ला, मैग्नेटिक फील्ड दे रखा है जीरो पॉइंट वन टेस्ला, बी को दे देते हैं जीरो पॉइंट वन टेस्ला। क्यों दिया है ये, क्योंकि बी इंटू एरिया करोगे ना तो देखो ना फ्लक्स आ जाएगा, फाइनल फ्लक्स तो जीरो हो जाएगा, minus D phi by D T होता है फ्लक्स, ऐसा del phi by del T कर लेते हैं ना, और ये माइनस आ जाएगा, minus final flux zero, initial flux कितना है भैया, तो बी ए कर लो zero point one into ten to the power minus four divided by, sir B और ए के बीच में एंगल कितना है, एरिया वेक्टर बोलो, area vector perpendicular to surface होता है, और मैग्नेटिक फील्ड भी इधर ही जा रहा था, तो ये इस तरह से है ना, मैग्नेटिक फील्ड इधर ही जा रहा है, तो हमारा जीरो डिग्री का एंगल बन जाएगा। चलो तो कॉस जीरो एक होता है, टेंशन नहीं है। और टाइम बताओ हमको, टाइम बताओ कि हमारे पास इतना टाइम नहीं, एक सेकंड, ये भी कोई टाइम होता है क्या, कैलकुलेशन करवाना भी है कि नहीं करवाना है तुमको, है। Ten to the power minus one minus four, अरे गजब हो रहा है सर, हमें तो लग रहा है आंसर आया कि नहीं आएगा, हैं। अरे ये क्या आ गया, अच्छा अट्ठाईस मिनट हो गया है। देखो माइनस फाइव टेन, तो हम तो आंसर थोड़ा सा देखा जाए कैसे मैच करते हैं यहाँ पे हम आंसर, ठीक है। ये क्वेश्चन नंबर हमारे पास नाइन्थ था, तो इसका देखते हैं आंसर मैच करके।
तो इसका टेन माइनस फाइव वोल्ट, हमको देखो आंसर में दे रखा है टेन माइक्रो वोल्ट, तो हमें दिक्कत है कुछ। वोल्ट को माइक्रो वोल्ट में कन्वर्ट करने के लिए ten to the power six से मल्टीप्लाई करोगे, जैसे किलोमीटर को मीटर में कन्वर्ट करने के लिए ten to the power three से मल्टीप्लाई करते हो, उसी तरह से वोल्ट को माइक्रो वोल्ट में कन्वर्ट करने के लिए टेन टू the power six से मल्टीप्लाई करोगे तो आंसर कितना आ जाएगा, मल्टीप्लाई होके टेन आ जाएगा। यही तो हमारा आंसर है टेन। लेकिन हाँ सर यूनिट लिख दीजिए ना, क्या बोल रहे थे, माइक्रो वोल्ट बोल रहे थे बच्चे, माइक्रो वोल्ट, ठीक है। तो इस क्वेश्चन से हमने सीखा कि कॉइल का एरिया नहीं, बल्कि हमको इस बार ज़रूरत पड़ा था कि कितना एक्चुअली फ्लक्स कितना क्रॉस कर रहा है, तो उसके लिए हमको मैग्नेटिक पोल फेसेज का एरिया लेना पड़ा था। बाकी क्वेश्चन सिंपल था। हाँ वैरायटी की बात मैंने की थी, तो वैरायटी की बात तो भैया सही बात है, की थी तो की थी। अब देखो आगे बढ़ते हैं, इसको उड़ा दें, उड़ाने में भी मज़ा आता है, डिजिटल बॉल का फील आता है। ये देखो यहाँ से पूरा शुरू करेंगे, आ जाओ भाई जल्दी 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 जल्दी, तब तक तुम दूसरे क्वेश्चन पढ़ लो। अरे भाई साहब सर ये तो उड़ाने में बहुत समय लग रहा है, नहीं उड़ा तो और मज़ा आएगा। उड़ गया यार। हाँ चलो क्वेश्चन नंबर टेन पढ़ा जाए। पढ़ो ना तो तुम, तुम क्या कर रहे हो, हम तो ड्राइंग कर रहे हैं, तुम करो पढ़ाई। हाँ तो ये नहीं जाएगा बच्चे, देखो बहुत जिद्दी है यार, नहीं हो पाएगा तुमसे, ना हो पाएगा क्योंकि ये अंदर छिपा हुआ है थोड़ा सा। A conducting square loop having edge of length two centimetre. एक काम करें, इसका नाइन्थ का काम हो गया ना, इसको ऊपर भेजते हैं ऐसे, क्या बढ़िया सुविधा। और आपके लिए ये कैसे, अरे वाह ये बहुत मज़ेदार था। ये देखो इसको हटा दो ऐसे, ठीक है। सुनो, अ अ कंडक्टिंग लूप, ये बड़ा होगा कि नहीं होगा यार, एक बार ट्राई करते हैं, है ना, हो जाए एक बार का तो ट्राई बनता है सर। अरे शाबाश, मेरे बच्चों को प्रॉब्लम कैसे हो रहा था। हाँ ये देखो बहुत बढ़िया, आ जाओ डिस्कस करते हैं। A conducting square loop having edge area of length two centimetre, square loop है, कंडक्टिंग है, एज लेंथ ऑफ टू सेंटीमीटर, ठीक है भाई, और रोटेटेड थ्रू 180 डिग्री, तो फाइनल एंगल है थीटा टू, जीरो इनिशियल रहा होगा, जीरो टू वन एटी रोटेट कर दिया गया, जीरो टू वन एटी रोटेट किया गया है इसको, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तो हमसे पूछा जा रहा है अबाउट डायगोनल इन 0.20 सेकेंड, ये ऐसे घुमा दिया गया है 180, जीरो पहले था, 180 घुमाने का मतलब क्या होगा, यही तो देखो 180 घुमाने का मतलब हो गया डायगोनल, ये डायगोनल है, ये हो गया ऐसे 90, ऐसे 180, और तुम्हारी तरफ फिर से आ जाएगा ना तो 360। तो कैसे घुमा है ये 90 180। तो एरिया वेक्टर कहाँ से कहाँ हो गया होगा? देखो ये वाला जो डॉट है ना, ये एरिया वेक्टर दिखा रहा है, ये ऐसे करके अब मेरे तुम्हारे तरफ से मेरे तरफ आ गया, ये वाला नीचे वाला मेरे तरफ आ गया, ठीक है। तो 180 का ध्यान रखना, इसका हम काम करने वाले हैं अभी, आ जाओ। इन 0.2 सेकेंड, तो चलो टाइम तो देना कर्तव्य है, 0.2 सेकेंड। आगे बढ़ें। A magnetic field B exist in the region which is perpendicular to the loop. तो मैग्नेटिक फील्ड तुम्हारी तरफ मेरी तरफ जैसा बना लो, मैं अपनी तरफ बना रहा हूँ, मैग्नेटिक फील्ड अपनी तरफ परपेंडिकुलर टू लूप होना चाहिए। सर परपेंडिकुलर है तो जीरो हो जाएगा। अरे बच्चे एरिया वेक्टर से परपेंडिकुलर नहीं है रे बाबा, एरिया वेक्टर से परपेंडिकुलर नहीं है, एरिया से परपेंडिकुलर है। एरिया वेक्टर से तो पैरेलल है, क्योंकि एरिया वेक्टर समझ रहे हो ना बात को, एरिया वेक्टर तो सरफेस से परपेंडिकुलर खुद होता है। चलो ठीक है, अब देखते हैं perpendicular to the initial position, find the average induced during the rotation in rotation. अच्छा एवरेज ईएमएफ दे रखा है जीरो पॉइंट ये टू मिली वोल्ट है, मतलब zero point zero zero point zero two volt हो जाएगा। Find the magnitude of magnetic field. भाई साहब हमको इस बार ईएमएफ दे रखा है, ईएमएफ होता है सर आराम से कर लेते हैं, ईएमएफ होता है माइनस डेल फाई मतलब phi two minus phi one divided by time, delta T time. EMF कितना दे रखा है, वैल्यू रखते हैं यार, ट्वेंटी मिली वोल्ट, बहुत बढ़िया। माइनस फाइव टू क्या होगा, फाइव टू होगा बी और ए और वन एट्टी, समझ रहे हो, कॉस वन एट्टी कितना होता है, माइनस वन होता है, तो माइनस लिखेंगे, माइनस, अब ये तो जीरो का तो वन ही होता है, तो बी ए ऐसा लिखना पड़ेगा। सर थोड़ा सा फिर से बता दो सर। देख बच्चे होता क्या है ना, हम लोगों ने कॉस वन एट्टी से कॉस जीरो को ना माइनस करना पड़ेगा, तो माइनस वन माइनस वन ऐसा करके आया, और बी ए तो चल ही रहा था, यहाँ पर भी बी ए पहले से था यहाँ, हाँ सर समझ में आ गया, समझ में आ गया, ठीक है। चलो देख बच्चे ऐसा कर लिया, टाइम से डिवाइड कर दें जीरो पॉइंट टू सेकेंड, ठीक है। अब ये हाथ कब काम आएगा ठाकुर, ये देखो ये माइनस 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 सब प्लस हो जाएगा, टू टाइम्स ऑफ बी ए। देखो यार नंबर ऑफ टर्न वगैरह तो नहीं है, बहुत परेशानी हो जाती है। जीरो पॉइंट टू इसको ऊपर भेजो, ये टू से टू उड़ा दो, इधर कैसे क्या लिख दिए सर, कहाँ सही से सही तो है सब कुछ। ये हो गया माइनस थ्री, ए कैंसिल हो गया ना, जो लिखे थे कैंसिल हो गया, इधर बी ए बच गया, यहाँ पर टू इन टू, बहुत मज़ा आ रहा है यार, कैलकुलेशन करो। और बी ए एरिया कितना था, एरिया था बी इंटू एरिया निकालना पड़ेगा सर, इतना आसान थोड़ी होता है। माइनस फोर कर, अरे ये टाइम कहाँ से आ जाता है। हाँ ये हो गया टू से टू कैंसिल हो गया, एरिया निकाल लिया हमने, ये हो गया माइनस, ऐसे cancel ten to the power minus one हो गया। और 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 देखो देखो देखो, ये हो गया जीरो पॉइंट टू, मतलब कि one divided by zero point two इधर आ जाएगा, ये फाइव आ जाएगा। Magnetic field five tesla, I can't believe it. Check करो ऑप्शन, टेंथ था ना ये, टेंथ की, हाँ तो फाइव टेस्ला इसका आंसर है, सही हो गया आंसर। कैसा साइन है मेरा, ठीक है। देख बच्चा ये हो गया। अब आगे बढ़ते हैं, फिर से मिटाओ अभियान हम शुरू करें। कैसा कैसा ग्राफ होता है इसमें, ये क्या है, प्लीज़ आप जल्दी जाइए सर, ऐसा ही सब ड्रामा नहीं चलेगा अभी। हाँ हटाओ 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 हटाओ। इस क्वेश्चन में क्या नया सीखे, जो सीखे हो ना वो खतरनाक चीज़ है। सीखे हो ये कि कभी भी 180 टिल्ट कर दे, 180 रोटेट कर दे तो टू टाइम्स हो जाता है फ्लक्स, समझे? हंस दो, यही तो काम आएगा, टू टाइम्स फ्लक्स हो जाएगा बच्चे, ठीक है ना। अगर ये हम रोटेट कर दें, ऐसे भी रोटेट कर दें, ऐसे नहीं कि डायगोनली करेंगे तो टू टाइम्स, अरे यार क्या सीखे फिर, डायगोनली डायमेट्रिकली भी करो ना टू टाइम्स, समझे। जो पहले प्लस था बाद में माइनस बन जाए और तुम चेंज निकालो तो टू टाइम्स हो ही जाता है। जैसे चेंज इन मोमेंटम, दीवार पे मारो बॉल को, पहले प्लस में मोमेंटम था फिर माइनस में मोमेंटम हो गया और चेंज निकाल रहे हो, अरे टू एम वी आ जाता है ना, मैग्नीट्यूड वाइज टू टाइम्स हो जाता है। तो वही कुछ पहले प्लस था फिर माइनस हो गया और तुम चेंज निकालोगे तो डबल हो जाएगा, यही तो खेल होता है, यही सब है ना, थोड़े थोड़े कंसेप्ट्स हैं, देखते रहना चाहिए। तो ये तो हो गया, और हमारा समय कितना है देखते हैं, ठीक है तो समय हो रहा है हमारा थर्टी सेवन मिनट्स, लगभग चालीस मिनट होने वाला है। और हमारे पास क्वेश्चन है ट्वेल्व, ये तो देख लिया है, थोड़ा सा हाथ इसको ऐसे करो, ये देखो हमने ये देख लिया था टेंथ, तो क्वेश्चन कितने बचे रखे हैं फिर हम कर लेंगे, अगर एक बार चेक कर लेते हैं ना। इलेवन है, ट्वेल्व है, थर्ट ये फोर्टीन है, फिफ्टीन है और एटीन है। पांच क्वेश्चन कर लिए हैं, पांच क्वेश्चन बाकी है, लेकिन पॉइंट है कि थोड़ा समझ के करना होता है, तो थोड़ा सा एंजॉय भी तो होना चाहिए ना यार, हैं इतना मुश्किल से पढ़ाई कर रहे हैं, थोड़ा एंजॉयमेंट हो जाए, इन द सेंस कि थोड़ा हम कंसेप्ट को सीख तो लें, थोड़ा सा अच्छे से करना चाहिए काम। तो चलो बच्चे हम लोग अगले पांच क्वेश्चंस नेक्स्ट टाइम कर लेते हैं, जल्दी करेंगे I promise. तो Let us see, तब तक के लिए तुम अपना ख्याल रखो और पढ़ते रहो अच्छे से, और बताना मुझे कमेंट में, फीडबैक में जैसा भी तुमको सही लगे बताना यार, काफ़ी इंप्रूवमेंट करने का मौका मिलता है। और ये तो मैं भी आज पहली बार लिख रहा था तो अच्छा लगा मुझे, ठीक ठाक लगा लिखने में। चलो टेक केयर, बाय।